नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, सिर्फ चार दिन पिए किशमिश का पानी, हो जाएँगे लीवर और किडनी साफ। यह है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए। ड्राई फ्रूट खाना सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें विटामिन के साथ और भी बहुत से ऐसे तत्व होते हैं जो सेहत के लिए बहुत ज़रूरी हैं। इनमें से किशमिश लीवर और किडनी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इससे शरीर में जमा विषैले पदार्थ बाहर निकल जाते हैं और खून की कमी भी पूरी होती है। इस बात का ध्यान रखें कि इसका इस्तेमाल सर्दियों के मौसम में करना बेहतर रहता है। किशमिश को रात को भिगोकर सुबह खाली पेट इसका सेवन करना चाहिए। लीवर और किडनी अच्छे से कार्य करने लग जाएँगे। इससे लीवर से जुड़ी परेशानी दूर हो जाती है। इससे कोलेस्ट्रॉल और दिल से जुड़ी समस्या से निजात पाई जा सकती है। इसके सेवन से एसिडिटी भी दूर हो जाती है। इसे बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। आज हम आपको अपने इस चैनल के माध्यम से और वॉइस ओवर के माध्यम से किशमिश और इसके पानी के फ़ायदे बताएँगे, जिन्हें आप जान गए तो इसका उपयोग करने से खुद को नहीं रोक पाएँगे। सूखे मेवे में शामिल किशमिश अंगूर को सुखाकर तैयार किया जाता है। इसमें अंगूर के सभी गुण मौजूद होते हैं। इसके सेवन से रस, रक्त, कमजोरी इत्यादि तथा ओज की मात्रा बढ़ती है, जो कि आपकी सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद होती है। किशमिश में भरपूर मात्रा में आयरन, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और फाइबर पाया जाता है। साथ ही इसमें दूध और मौजूद हर तत्व पाया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि किशमिश का पानी हमारे स्वास्थ्य के लिए कैसे फ़ायदेमंद है, तो हम आपको बताते हैं कि किशमिश का पानी कैसे हमारे लिए फ़ायदेमंद है। आइए जानते हैं इसके फ़ायदों के बारे में। सबसे पहले सामग्री नोट कर लीजिए। दो कप पानी चाहिए होगा आपको, 150 ग्राम किशमिश चाहिए होगा। अब बनाने की विधि जान लीजिए। सबसे पहले किशमिश को धो लें और एक पैन में पानी उबालकर इसमें किशमिश डालकर रात भर भिगो करके छोड़ देना है। सुबह इसको छानकर हल्का गुनगुना करें और खाली पेट पी लें। इसका सेवन करने के 25 से 30 मिनट बाद नाश्ता कर लें। यदि आप इस बारे में जानना चाहते हैं तो और आगे हम आपको बताते हैं कि अब इसके फ़ायदे क्या होंगे। वैसे तो ये हम आपको स्टार्टिंग में ही बता चुके हैं कि फ़ायदे क्या होंगे, लेकिन इसके साथ-साथ इसके और भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। लेकिन इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि डायबिटीज़ के रोगी इसके इस्तेमाल से परहेज करें। इसका सेवन एक महीने में सिर्फ चार दिन ही करें और इस दौरान शक्कर का इस्तेमाल थोड़ा कम कर दें, क्योंकि इसमें शक्कर की मात्रा ऑलरेडी होती है। अब किशमिश के अद्भुत फायदे जान लीजिए। शरीर को ये शक्तिशाली बनाता है। सुबह के समय लगभग 25 से 30 किशमिश को गर्म पानी से धोकर साफ कर लें और फिर इसे कच्चे दूध में डाल दें।
आधे या एक घंटे बाद किशमिश को दूध के साथ गर्म करके खाएँ और ऊपर से दूध पी लें। इससे शरीर में खून बढ़ता है, ठंडक दूर होती है, पुरानी बीमारी, अधिक कमजोरी, यकृत, लीवर की खराबी और बदहजमी दूर हो जाती है। अगर आपको कब्ज की शिकायत है तो किशमिश 25 ग्राम, मुनक्का चार पिसा हुआ, अंजीर दो पीस और सनाई का चूर्ण चौथाई चम्मच लेकर एक गिलास पानी में भिगो दें। थोड़ी देर बाद सभी को उसी पानी में मसल कर छान लें और इसमें एक कागजी नींबू का रस, दो चम्मच शहद मिला करके सुबह खाली पेट सेवन करें। इससे कब्ज दूर होती है। कोलेस्ट्रॉल, किशमिश के पानी को रोज पीने से कोलेस्ट्रॉल के लेवल को ठीक रखा जा सकता है, जो कि अधिकतर लोगों को अनियमित रूप से खाना खाने के कारण हो जाता है। इसीलिए इसका सेवन करें। साथ ही ये शरीर के ट्राइग्लिसराइड्स के स्तर को कम करने में मदद भी करता है। एसिडिटी और थकान, अगर आपको कब्ज, एसिडिटी और थकान की समस्या है तो यह काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है। इसका नियमित रूप से सेवन करने से जल्द आपको फायदा नजर आएगा। लीवर, रोजाना इसके पानी पीने से आपका लीवर फिट रहता है और यह मेटाबॉलिज्म के स्तर को नियंत्रित करने में भी सहायक होता है। बुखार, जी हाँ, अगर आपको बुखार आ रहा है तो इसका सेवन करें। इसमें मौजूद फिनालिक पाइथोन्यूट्रिएंट जो कि जर्मिसाइडल, एंटीबायोटिक और एंटीऑक्सीडेंट तत्वों से बुखार को छूमंतर कर देता है। हृदय की धड़कन के लिए 50 ग्राम किशमिश को पानी में मसलकर एवं उबालकर सेवन करने से हृदय की धड़कन सामान्य होती है। इससे हृदय को शक्ति मिलती है। झुर्रियों को हटाने के लिए आप तो यह जानते ही होंगे कि किशमिश खाने से आपकी उम्र बढ़ जाती है, लेकिन इसके साथ ही ये आपकी त्वचा में आई झुर्रियों को भी हटा देती है। इसके लिए इसके पानी को रोज सुबह पीना है आपको, जिससे आप हमेशा जवां रहेंगे। पाचन और मेटाबॉलिज्म के लिए रोजाना इसके सेवन करने से आपको पाचन, मेटाबॉलिज्म इत्यादि के स्तर को कम रखने में मदद मिलेगी, जिससे आप हमेशा फिट रहेंगे। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए चीनी मिट्टी के बर्तन में 20 से 25 किशमिश को 150 मिलीलीटर पानी में रात को भिगो कर रख दें। सुबह किशमिश को खूब चबा करके खाएं। इससे निम्न रक्तचाप या लो ब्लड प्रेशर में लाभ मिलता है और शरीर पुष्ट होता है। किशमिश का पानी कैसे तैयार करें, अब ये जान लीजिए। किशमिश के पानी के लिए सबसे पहले एक पैन में किशमिश को पानी में डाल करके अगर 20 मिनट तक उबाल लें और पानी को रात भर रहने दें तो सबसे अच्छा होता है। बाद में सुबह इसका सेवन करें, आपको लाभ नजर आने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, ये सही तरीका है। आप सुबह पानी वैसे भी पीते हैं, इसके साथ साथ अगर इस चीज़ को आप मेंटेन कर लेते हैं तो आपके लिए ये बेहद कारगर साबित होगा। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।